Hello friends, welcome to Loveinter10 YouTube channel. Loveinter10 YouTube channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? दोस्तों वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शादी से पहले सेक्स। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि, कि शादी से पहले सेक्स, यदि आप शादी से पहले अपने पार्टनर के साथ, अपनी क्रश के साथ, अपनी girlfriend के साथ सेक्स करने वाले हैं, उसके साथ फिजिकल होने वाले हैं, तो आपको ये तीन बातें ज़रूर याद रखना है। आज के इस वीडियो में ये तीन बातें जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपको ज़रूर याद रखना है। यदि आप अपनी girlfriend के साथ, अपने पार्टनर के साथ आप फिजिकल होने वाले हैं या होने वाली हैं, तो ये वीडियो आपके लिए देखना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। यहाँ पर ये तीन बातें आपको शादी से पहले सेक्स या girlfriend के साथ आप फिजिकल होने वाले हैं शादी से पहले ही, तो आपको ये तीन बातें ज़रूर याद रखनी है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों कैटेगरी के लिए समान रूप से उपयोगी होगा। यदि आप लड़की हैं तो भी ये वीडियो देखना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, यदि आप लड़के हैं तो भी ये वीडियो देखना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये तीन बातें जो हैं आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ये आपको बहुत ही सेफ जोन में ले जाएंगी। यदि आप शादी से पहले सेक्स करने वाले हैं, शादी से पहले आप अपने पार्टनर के साथ फिजिकल होने वाले हैं, तो ये ध्यान रखना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो इसलिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले पॉइंट के बारे में। तो सबसे पहली बात है जो आपको ध्यान में रखनी है, यदि आप अपनी पार्टनर के साथ फिजिकल होने वाले हैं शादी से पहले, तो ये बात है, तो ये सबसे पहली बात है जो आपको ध्यान में रखनी है, वो ये है कि छोड़ देगी, छोड़ देगा। जी हाँ दोस्तों, यदि आप अपनी girlfriend के साथ या लड़की हैं तो आप अपने boyfriend के साथ फिजिकल होना चाहती हैं या फिजिकल होने वाली हैं या फिजिकल होने वाले हैं, शादी से पहले आप ये काम करने जा रही हैं या करने जा रहे हैं, तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि कहीं वो छोड़ देगा या छोड़ तो नहीं देगी। ये बात आपको ध्यान में रखकर ही उसके साथ फिजिकल होना है। अब आप यहाँ पर समझिए कि छोड़ देगा, छोड़ देगी का मतलब क्या है। इसका मतलब ये है कि कहीं वो आपको यूज करके तो छोड़ तो नहीं देगा। आप इस बात को ध्यान में रखें, उसके साथ फिजिकल हों कि आपका यूज करके वो कहीं आपको छोड़ तो नहीं देगा। मान लीजिए वो आपके साथ फिजिकल हो लिया, फिर उसे आपसे कोई मतलब नहीं रह जाता है, वो आपको छोड़ देता है या छोड़ देती है। ऐसी कुछ कंडीशन आ जाती है, कुछ relationship में ऐसा होता है। तो आप ये चीज़ ध्यान में रखकर ही ये काम करें। यदि आप अपने boyfriend के साथ, अपने पार्टनर के साथ या अपनी girlfriend के साथ आप जो भी ये चीज़ करना चाहते हैं, फिजिकल होना चाहते हैं, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखें करें, ताकि आपको आगे चल के कोई भी प्रॉब्लम ना हो। आप जिसके साथ लाइफ बिताना चाहते हैं, अपना पार्टनर बनाना चाहते हैं, लाइफ पार्टनर बनाना चाहती हैं, या उसके साथ आप पूरी ज़िंदगी बिताना चाहती हैं, या आप उसको अपना लाइफ पार्टनर बनाना चाहते हैं, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि वो कहीं आपका यूज करके छोड़ तो नहीं देगा या छोड़ तो नहीं देगी। तो ये पहला पॉइंट है, पहली बात है जो आपको ध्यान में रखनी है। इसको आप ध्यान में रख के ही ये काम करें। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। दूसरी जो बात है आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि सेफ सेक्सुअल relationship. जी हाँ दोस्तों, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि आप अपने पार्टनर के साथ, अपनी girlfriend के साथ शादी से पहले फिजिकल होना चाहते हैं या फिजिकल होना चाहती हैं आप अपने boyfriend के साथ, तो ये बात आपको ज़रूर याद रखनी है। ये वीडियो आपको लास्ट तक देख लेना है ताकि ये तीनों पॉइंट, तीनों बातें जो हैं आपको ध्यान रहें फिजिकल होने से पहले।
तो ये दूसरा पॉइंट जो है सेफ सेक्सुअल relationship. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सेफ सेक्सुअल relationship, यदि आप अपने पार्टनर के साथ फिजिकल होने जा रही हैं या फिजिकल होना चाहते हैं तो आपको सेफ सेक्सुअल relationship पर ज़्यादा फोकस करना है। मतलब कि आप अपने पार्टनर के साथ संबंध बनाते हैं या बनाती हैं तो आपको सेफ सेक्सुअल relationship पर ज़्यादा फोकस करना है। अब इसके लिए यहाँ पर आपको तीन बातों पर ध्यान रखना होगा। पहला है कॉन्डोम। जी हाँ दोस्तों, यदि आप सेफ सेक्सुअल relationship चाहते हैं या चाहती हैं तो आपको कॉन्डोम पर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। यदि आप एक लड़की हैं तो भी आप अपने boyfriend को बोल सकते हैं, यदि आप एक लड़के हैं तो आपको इस पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए ताकि आगे चलकर आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। कंडोम पर आपको फोकस करना है, उसके बाद ही फिजिकल होना है। दूसरा है पीरियड। जी हाँ दोस्तों, अब पीरियड पे भी आपको फोकस करना है, ध्यान रखना है। पीरियड में क्या होता है कि बहुत सारे लोग पीरियड के समय भी फिजिकल हो जाते हैं, कंडोम का यूज नहीं करते हैं, तो ऐसे में रिस्क रहता है प्रेगनेंसी का। तो आपको ध्यान रखना है, यदि पीरियड के बाद ट्वेंटी डेज हो चुके हैं तो आप sex कर चुके हैं, सेफ जोन में जा सकते हैं। लेकिन यदि आप पीरियड के टाइम पर फिजिकल होना चाहते हैं या होना चाहती हैं तो आपको कंडोम पर फोकस करना होगा, मतलब कि कंडोम को यूज करना है, तभी आप सेफ सेक्सुअल relationship में जा पाएंगे। तो आपको इन बातों को ध्यान रखना है। तीसरा है टेबलेट। अब, अब मान लीजिए बाई चांस आप किसी वजह से सेफ सेक्सुअल relationship में नहीं जा पाते हैं, मतलब कि आपको डाउट रह जाता है कि यार हम तो ऐसे ही फिजिकल हो गए, ना ही हमने कोई भी प्रोटेक्शन यूज किया और पीरियड का भी समय चल रहा था, आसपास के ही दिन थे, तो ऐसे में कुछ रिस्क रह जाता है, मतलब कि डाउट हो जाता है एक दोनों को। तो यहाँ पर मार्केट में बहत्तर घंटे वाली टेबलेट आती हैं, आप उनको यूज कर सकते हैं। देखिए आपको डाउट है तो आपको बहत्तर घंटे से पहले ही टेबलेट को यूज करना है, तो आप एकदम सेफ सेक्सुअल relationship की जोन में चले जाएंगे। तो इन तीन बातों को ओवरऑल इन सेफ सेक्सुअल relationship की ये तीन बातों को आप ज़रूर याद रखें यदि आप अपने पार्टनर के साथ फिजिकल होना चाहते हैं या होना चाहती हैं तो। तो ये बात आपको ज़रूर ध्यान रखनी है, शादी से पहले आप sex करना चाहते हैं या करना चाहती हैं तो ये बात आप ज़रूर याद रखिए। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में, लास्ट पॉइंट के बारे में। तीसरा और लास्ट पॉइंट है वो ये है कि your body any part is fresh. जी हाँ दोस्तों, यदि आप अपने पार्टनर के साथ, अपनी girlfriend के साथ शादी से पहले फिजिकल होना चाहते हैं, उसके साथ संबंध बनाना चाहते हैं और आप उसके साथ फिजिकल होने जा रहे हैं, तो आपको ये बात याद रखनी है, ध्यान में रखना है कि your body any part is fresh. आपका कोई भी बॉडी पार्ट, चाहे वो आपके कपड़े हों, चाहे वो आपकी बॉडी हो, कोई भी चीज़ हो, वो एकदम से फ्रेश होनी चाहिए, ताज़ा होनी चाहिए। मतलब कि वो उसमें कोई भी ऐसी बदबू नहीं आनी चाहिए कि आपका पार्टनर आपके साथ अनकंफर्टेबल फील करे, ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए। एकदम से आपकी बॉडी और आपके जो कपड़े हैं, आपका हेयर स्टाइल है, जो भी चीज़ें आपके जितने भी पार्ट्स हैं वो एकदम से ताज़ा फ्रेश होने चाहिए। चाहे तो आप परफ्यूम भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं फ्रेश की बात कर रहा हूँ यहाँ पर। एकदम से अपने आप को कॉन्फिडेंस में लाइए और आप अपने पार्टनर को भी कॉन्फिडेंस फील करा सकते हैं। देखिए आप उसके साथ फिजिकल होना चाहते हैं तो आपका पार्टनर भी आपके साथ कॉन्फिडेंशियल होना चाहिए, वो भी आपके साथ ताज़ा फ्रेश फील करे इस चीज़ को करने से पहले। तो इस चीज़ को करने से पहले आप उसे एकदम से कंफर्टेबल फील करा देते हैं, एकदम से वो आपके साथ ताज़ा फ्रेश फील करता है, तो आगे चलकर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप जैसा चाहेंगे वैसा वो करेगा। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, ये बात आपको जरूर ध्यान में रखनी है। यदि आप शादी से पहले sex karna चाहते हैं, फिजिकल होना चाहते हैं, तो your body any part is fresh, आपके जितने भी कपड़े हैं वो एकदम से फ्रेश होने चाहिए। इस बात को आप ध्यान में रखकर ही उसके साथ संबंध बनाएं, उसके साथ फिजिकल हों। तो ये तीसरा पॉइंट भी I hope आप इसको समझ गए होंगे। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, ये तीनों पॉइंट आप समझ गए होंगे। यदि आप शादी से पहले sex karna चाहते हैं तो इन बातों को आप जरूर ध्यान में रखें। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इनमें भी तक आपने हमारे वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को नोटिफिकेशन करके ऑन कर लीजिएगा ताकि इस तरह की आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आपकी कोई भी कमेंट वगैरह है love लाइफ को लेकर प्रॉब्लम्स है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आपको अवश्य दिया जाएगा। और इनमें भी तक आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं। और यदि आपने अभी तक हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं। और यदि आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं तो कॉल फॉर मी एप्लीकेशन के द्वारा मुझसे बात कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, धन्यवाद दोस्तों।